हलो एवरीबडी इस दिग्रास सिंग राजपूत वेलकम तो मैगनेट ब्रेंज इस वीडियों हम क्या पढ़ने वाले हैं इस वीडियों हम पढ़ेंगे जॉन रॉल्स थियोरी आफ जस्टिस जॉन रॉल्स की यह जो थियोरी है यह क्लास 11 के स्टुडेंस के लिए इंपॉर् ठीक है इस वीडियो के एंग तक मैं आपसे प्रॉमिस करता हूं कि आपको एकदम क्रिस्टल क्लारिटी होगी इस टॉपिक के उपर कि जॉन रॉल्स जो है अपनी थियोरी आफ जस्टिस में क्या कहना चाहते हैं वह जस्टिस को कैसे डिफाइन करते हैं वह क्या तरीका बत तरीके देखें कि कैसे जस्टिस को स्टैब्लिश किया जा सकता है थियोरी पड़ी आपने जस्टिस से जुड़ी है कि याए आखिर होता क्या है लेकिन थियोरी इन दे अपसेंस वाफ तिंकर्स का क्या पॉइंट और व्यू है तो हम जॉन रॉल्स जो एक अमेरिकन मॉरल पॉलिटिकल फिलोसोफर है उनके पॉइंट ऑफ यू सो समझेंगे कि कैसे जस्टिस को स्टैब्लिश किया जा सकता है थीक है अभी इंपॉर्टन चीज क्या है कि जब हम उनकी थियोरी समझते तो उससे पहले आपसे कुछ सवाल पुछे जाएंगे जैसे एक सवाल मैं समाज आप क्या साच होग के टिक है तो आप क्या कहेंगे जहां पे हमारी प्रिविलेश्ट पॉंट पर होना चाहिए ठीक है तो प्रिविलेजिच पॉजिशन नहीं आहां समझ में एक और एक्जामपल लेते देखो मैंने आप से स्सवाश कि आप कि सब्सक्रार की मैच दे selfish nature होता है न थोड़ा सा, तो human beings क्या चाहेंगे कि वो किस तरह के समाज में रहे, जहां उन्हें फायदा होता हो, ठीक है, सब अपना फायदा देखते न, तो human beings क्या करेंगे, human beings भी उसी तरह के समाज में रहना पसंद करेंगे, जहां पे उन्हें फायदा होगा, ठीक है, तो what is a good society according to you, अगर आप बात की जाए, आप से पुछा जाए कि सही क्या होगा, तो जो आपके favor में हो वो सही होगा, ठीक है, करवा है मगर सच है, क्या कर सकते हैं, ठीक है, तो in which your interests are a privileged position, अब क्या है, इस perspective की एक limitation है, ठीक, अगर आप इस तरह से सोचते हैं, और usually human being ऐसे ही सोचत अगर मैं आप से बोलो, अगर इसको justice से relate करो, कि न्याय क्या होगा, तो न्याय वो होगा जो आपके against ना हो, अगर तो जो जो आपके favor में होगा, आपके against ना हो, मानते हो इस चीज को, तो इस perspective की limitation क्या हो भी पता है, इस perspective की limitation ही हो गई है, कि अपने आप में just नहीं है, ठी कि हर आदमी अपना interest पहले secure करता है, तो वहाँ पर क्या हो रहा है, कि यहाँ पर आदमी किस तरह से सोच रहा है, कि मेरा फायदा होना चाहिए, या फिर एक अच्छी society होगी, जहाँ पर मैं privileged position में रहूँ, मतलब justice जहाँ पर कैसे दिया जाए, मुझे ध्यान में रखते हु मिलना चाहिए, जो गलत करेगा उसे punishment मिलना चाहिए, लेकिन समस्य कहा आजाती है, आपने गलत कर दिया, तो आपका ये जो idea था ना, कि जो गलत करेगा उसे punishment मिलना चाहिए, वो idea डगमगाने लगता है, ठीक है, मतलब हम क्या करते हैं, कि rules बनाएंगे, लेकिन rules जब नहीं बोल सकते हो, तो अब इस perspective को ध्यान में रखते हुए, ठीक है, ये limitation को ध्यान में रखते हुए, John Rawls जह है, तो John Rawls tried to provide a theory of justice, ठीक है, उन्होंने एक theory दिये justice की, कि अगर आप इस चीज़ को ध्यान में रखते हुए justice लाओगे, तो हमेशा जो इंसान के पास power होगी, justice ऐसे देगा कि वो हमेशा privilege position में रहे, ठीक है, और ये अपने आप में क्या है, justice का जो objective है, नियाय को ही क्या कर जाता है, ये नियाय पूर्ण तरीका ही नहीं है, कि नियाय को आप सही तरीके से दे सको, ठीक है, justice को define करने का just तरीका ही नहीं है, ठीक, तो वो limitation रही, तो उस justice हो, लेकिन justice भी just हो, fair हो, unfair ना हो, unjust ना हो, आगा है समझ में, देखो, ये कडी पहली है, जैसे बोलते हैं, मतलब आपको छट पर जाना है, तो क्या होगा, कि जो सीडिया होगी, तो उसका पहली जो सीडिय होगी, वो चड़ोगे, तक दूसरी पर चड़पाऊगे, इस ची देगा, वो अपने आपको privileged position में रखेगा, तो justice देने का तरीका ही unjust है, आगे ना समझ में, इसके लिए John Rawls अपनी theory देते हैं, मजदार theory है, तो अब आगे की कहानी समझना है, एक सीडिय चलगा हो ना आप दूसरी सीडिय पर चड़ो, ठीक है, दूसरी सीडिय कैसे चाहते अभी बहुत साइल लोगों के मन में सवाल आया होगा, कि सर, जब individuals ही decision लेंगे, तो यहापे क्या बताया है मैंने कि individuals will take decision, about how society should be organized, मतलब आप एक society में justice के अगर बात करोगे, तो justice कैसे आएगा, justice कौन देगा, इस चीज़ का decision individuals ही लेंगे, उस society के लोग ही decision लेंगे, सवाल आपके उनमें कि individuals अगर निनना ही लेंगे, तो individuals तो फिर वही वाली बात आजाएगी, कि वो अपना, अपनी position को, अपने interest को privilege point पर देखना चाहेंगे, तो objective तो खतम ही हो गया, तो फिर limitation आ गई, लेकिन John Rawls उसको explain करते हैं कि हम क्या तरीका रखे हैं, जिससे individuals जो हैं, इस limitations उपर आए, ठीक हैं, तो क्या होता है, John Rawls बोलते हैं, decision individuals ही लेंगे, but before that, they should be in original position, ठीक है, क्या बोलते हैं, देखो, ये वाली line जो है, differentiate कर देती है, सारी चीजों को, John Rawls से बोलते हैं कि individuals को ही तय करने दो कि society में justice कैसे आएगा, नियाय चाहिए, नियाय नियाय चिला रह पहाना होगा, original position पहाना होगा मतलब क्या होता है, original position में समझाता हूँ आपको, a situation in which, ठीक है, original position क्या जोखो, original position ये है, कि a situation in which no one, in which one do not know the position which he, she is going to occupy, rich, poor, privilege or disadvantages, disadvantages in the society, ठीक है, और इसे ही willow of ignorance कहा जाता है, ठीक है, इसे ही willow of ignorance कहा जाता है, अब ज़रा कहानी को समझना अ important चीज है यहाँ पर, यही पूरा, मतलब theory को समझने के लिए point समझना बहुत ज़रूरी, लोगों को original point समझना ही आता है, John Rawls क्या बोलते है, कि आपको तय करना है, कि समाज कैसा हो, ठीक है, आपको तय करना है, समाज कैसा हो, लेकिन आपको ये नहीं पता है, कि आपको अथे करना ही है, हम आटो लोगों को क्या है, कंग का हिस्सा मिलेगा, ठीक है, बァær Twicee हो, अब划धय हो, आपको तय करना है, कि मतलब केक आपको एक काट ना है, जैसे मनता हा जहीं है, इंडिविजल्स करड़ों जी आपको काटना है, जैसे मिल्से ये इंडिविजस विल ट मैंने केक काट दिया मैंने केक काट दिया अब लेकिन आपको यह नहीं पता है कि आपको कौन सा पीस मिलेगा मज़े की बात यह है आगे समझ में केक है केक काटना भी आपको लेकिन आपको यह नहीं पता रहेगा कि आपको कौन सा पीस मिलेगा अब अगर मान लो आपने क्या क आपने चाला कई यह करी की 7 पीस चोटे मिलेगा लेकिन वजय की पात क्या है यह पज़ा है कि हो आपको पीस मिलेगा तो बड़ा पीस किसी और की हिससे में चले जाएगा तो इसमें आदमी क्या करेगा, इसमें सबसे जस्ट तरीका क्या रहेगा, कि इंसान जब decision लेगा cake काटने का, तो वो आटो हिस्सो को क्या करेगा, एक दम बराबर काटने का, क्योंकि उसे पता नहीं है, कि उसे कौन सा peace मिलने वाला है, तो यहाँ पे उसी चीज़ को original position की बा not know the position which he or she is going to occupy, मतलब आपको rules बनाना है, आपको यह तै करना है कि society में justice ऐसे मिलेगा, लेकिन आपको यह नहीं पता है कि आप society के किस हिससे में जाओगे, राजा मंतरी चोर सिपाई खेलते थे थे न, चिट आप ही बनाते हो, फोल्ड आप ही करते हो, आप ही डालते हो, ठी पता है कि आपको कौन से चीट आने वाली, तो आप इमानदारी से काम करते हो, ठीक है, उसी तरह से जॉन रोल्स भी बोलते है कि individuals टाय करें, लेकिन individuals को यह नहीं पता होना चाहिए कि society के किस section में वो जाएंगे, ठीक है, मतलब जो laws बनेंगे, तो laws सब के लिए एक जैसे त करदे में रहते हैं एक तरह से, उन्हें नहीं पता रहता है कि उन्हें क्या मिलने वाला है, ठीक है, जब वो विले of ignorance में रहते हैं, तो उसके चलते क्या होता है, उसके चलते है, वो जो decision लेंगे, taking the decision from the point of view of worst of, तो आप क्या सोच के चलतो हो, जो सब से बुरा हो सकता है, वो possibility लेके चलो, मतलब आप केक काट होगे, तो एक भी केक के piece को आप बड़ा छोटा नहीं करोगे, क्यों आपको पता है, कि अगर सबसे छोटा वाला मुझे मिल गया, तो सब से घाटे में चले जाओंगा, तो सब बराबर काट तो जो भी मिले, सब अच्छा रहेगा, अब वही, फिर क्या बात होती ही, इंडिविजोस हमें सा क्या सोचने लगते हैं, कि मेरा इंटरेस्ट जो है, ठीक है, वो प्रिविलेश्ट पोजीशन पर रहना चाहिए, लेकि अब इंडिविजोस को जब यह पता ही नहीं रहेगा, जब वो औरीजनल पोजीशन में रहे तो वो यह सोच के चलते हैं, कि सब बराबर ही काटो, आगे है नहीं समझ में, कि एक वाले एक्जामपल, एक्जेक्ट एक्जामपल उसे ध्यान रखना, ठीक है, तो अब इसका एडवांटेज का है, जो मैंने आप बताए कि इस ओरिजनल पोजीशन में आने का हैं, ठीक है, तो therefore they will support a decision about the rules and organization of that future society which would be fair for all the members, आया ना समझ में, जब इंडिविजल को नहीं पता है कि वो क्या होने वाले हैं, उन्हें क्या मिलने वाला है, तो decision उस तरह से लेंगे, they will support a decision about rules and organization of that future society which would be fair for all the members, तो decision इसी तरह से लेंगे society में, जहां पे सारे individuals के लिए सारी चीज़ें fair रहे, क्योंकि उन्हें पता है अगर वो कहीं पे unfair काम कर देंगे तो हो सकता है, वो unfair bracket में भी चले जाए, वो खुद unfair वाले bracket में चले जाए, ठीक है, why का मतलब समझाए ना है, हापर why क्या है, तो अब देखो, cake को excited रखते हो, अगर theories अगर समझे, मान लो, हमें इनना है कि justice क्या होना चाहिए, rules regulation हमें बनाना individuals को, और हमें पता है कि हम तो अमीर है, तो हम rules and regulation कैसे बना देंगे, हम rules and regulation ऐसे बना देंगे, कि गरीबों को rights ना मिलें लेकि अमीरों को पूरे-पूरे rights मिलना चाहिए, ignorance यहाँ पर बहुत important हो जाती है, ठीक, क्योंकि देख individuals को ही लेना है, society कैसे organize करना है, लेकिन individuals are under whale of ignorance, whale मतलब जैसे बुर्खा होता है पर्दा, तो पर्दे के अंदर हो आप पर्दा किस चीज का ignorance का डला हूँ आपको पर आपको नहीं पता है, कुछ भी नि जानकारी आपको की समाज कैसा बनने वाला है, ठीक है, और possibility कि आप original position में हो, original position में हो, कि आपको ये भी नहीं पता है कि आप वो जो society बनेगी उसके किस section में जाने वालो, एक और अच्छा example ध्याना आया है, वो समझाता हो, देखो, कि एक hotel है, ठीक है, खंडर सा है, मतलब खंडर हो गया पूरा, उसको रिनोवेट करना है, रिनोवेट करने की तो आप से ये बोल दिया गया है, कि आपको भी एक room मिलेगा इसमें, अब आप क्या करोगे, लेकिन ये नहीं बताए कि आपको कौन सा room मिलेगा, तब आप क्या करोगे, पता है, आप सारे room को एक जैसा बनाओगे, जो room खराब होगा, उसे भी आप बराबरी पर लाके करना तो he or she is under veil of ignorance, ठीक है, उसे नहीं पता है कि उसे क्या मिलने वाला है, लेकिन ताहे उसे ही करना है कि सारे room अच्छे हो, क्योंकि उसे भी एक room मिलने वाला, तो वैसे individuals को society में ही रहना है, लेकिन उन्हें ये नहीं पता है, वो society के किस section में जाएंगे, वो upper strata में भी ज ignorance का concept समझ में आया है, कि आप original position पर आपको नहीं पता है कि आप किस position को occupy करने वाले हो, ठीक है, society में, तो उसके चलते क्या होता है, कि आप जब भी सोचोगे, जो भी निर्ने लोगे, तो आप अपने आपको worst of position पर रखके चलोगे, और वो worst of position पर जब आप रखके चलोगे तो आप जब complete ignorance में रहोगे, तो आप ऐसे decision को support करोगे, जिसमें क्या होने वाला है, जिसमें जो सभी के लिए fair रहे, जो एकदम justified रहे, और उसका advantage क्या है, उसका advantage यह है, कि इससे weaker section के बारे में भी सोचा जाता है, ठीक है, तो it would make a sense for each person, हर इंसान के लिए sensible तरीके से decision लि दूँगा, कि जब आप well of ignorance के under में आके क्या करोगे, well of ignorance के under में आके decision लोगे, तो उससे होने क्या वाला है, उससे होने यह वाला है कि आप जो है, आप weaker section के बारे में भी सोचोगे, क्यों, क्योंकि यह भी हो सकता है, कि आप खुद weaker section को belong करो, तो example में यह से आप education health facilities यह ज सारी चीज़े करोगे, क्योंकि क्या भरो सा आप lower class में आ जाओ, ठीक है, you are in the original position, आपको यह नहीं बता है कि आप society की किस section में जाने वाले हो, ठीक है, तो John Rawls जो है अपनी theory में सीधी सी चीज़ यही बताते है, देखो John Rawls नहीं यह नहीं बता है कि original position में कैसे पहुचाया इंसान को, ठीक, लेकिंग John Rawls बताते कि अगर इस approach से चीज़ों को करवाया जाए, जैसे अब आप hotel का वो काम करवाना है, वो example में अगर आप किसी को ऐसा काम दोगे कि एक कमरा हम आपको उपर वाला दे देंगे, आप पूरे hotel की कमरे से ही कर दो, तो यह तय है कि वो पूर बता हो, अगर आप क्या कर रहे हो, जस्टिस के principle सेट करने का काम आपने क्या दे दिया कि सारे bureaucrats को दे दिया, तो वो अपने लिए जस्टिस की definition हमेशा ऐसी बनाएंगे कि वो एक privileged position में रहे, ठीक है, तो क्या होना चाहिए कि जस्टिस जो बना रहे है, उस इंसाम को बतान की बात है कि वो बहुत justified रहेंगे, सब इस position से सोचना चालू करेंगे कि वो किसी भी section में जा सकते है, आयना समझ में, ये कहानी है तो, ठीक है, अब देखो क्या है, अब सवाल ये आता है, कि is it possible to erase all our identities and to imagine oneself under the veil of ignorance, ठीक है, क्या ये ऐसा possible हो सकता है, ठीक है, गजनी को देख उसका एक दूसरा perspective है, जिक है सिक्का, आप देखते हो, सिक्के के दो पहली होते है, तो जितना difficult ये है कि आप अपनी memories को नहीं भुला सकते हो, it is equally difficult for most people to be self-sacrificing and share their good fortune with strangers, ठीक है, अब देखना, दो डायमेंशन अच्छे से समझ जा है, मैं पुरा प्रयास कर रहा हूं कि flow में चीदों को समझाते चले आपको, तो बात क्या की गई अभी तक आपने क्या देखा, कि individual जो original position में आ जाना चीए, he or see should be under the wheel of ignorance, जिसमें वो ये भूल जाए कि उसकी अपनी identity क्या, और फिर justice की बात करे, फिर rules and regulation मनाया, ठीक है, सवाल ये आता है कि possible नहीं है, लेकिन को आप जो बोलरों कोई अपनी identity को नहीं भूल सकता है, तो इसलिए हम wail of ignorance में लाने की बात करते हैं, क्योंकि जब अपनी identity को नहीं भूल सकता है, तो it is equally difficult for most people to be self-sacrificing, तो जब rules बनाएंगे ना, तो justice हमेशा अपने group के लिए, अपने section के लिए, अपने खुद के interest के लि करेंगे, ठीक है, justice देने की बात करेंगे, अगर, तो वो क्या होंगे, it is equally difficult for most of the people to be self-sacrificing, तो इसलिए वो self-sacrifice करेंगे ही नहीं, तो यही मैं आपको explain कर रहा हूं कि तभी wail of ignorance का होना बहुत ज़्यादा जरूरी है, अब आप जैसे देखोगा ना, तो society, देख रहा उसको अच्छा है, इसलिए बताते हैं हम, क्योंकि त्याग कोई यूही नहीं करेगा, जब तक आप उसके साथ में कोई incentive नहीं जोड़ोगा, जैसे क्या होता कि कोई इंसान इमानदार है, इमानदार है, समझना बहुत अच्छी चीज़ बता रहा हूं मैं आपको, अब आपके account में कहीं से पैसे आ गए, लेकिन आप क्या कर रहे हो, आप वो पैसे लोटा दे रहो वापस, ठीके, बदले में क्या मिला ठेंगा, फिर भी आप कर रहे हो, क्यों कर रहे हो, क्योंकि उससे आप इमानदारी को दर्शा रहे हो, ठीके, तो इमानदारी जो है, हमने उ तो इसी concept को आपको समझना है कि society जैसे इवाल्व होते आ गई न तो society को समझ आया कि बैमानी से लोगों को नुकसान होगा इमानदारी से लोगों को फाइदा होगा तो इसलिए हमने क्या करा इमानदारी वाले value को heroism से dignity से self respect से जोड़ा है उसको अच्छा बताया उसको good values में डाला इसको bad values में डाला ठीक है क्योंकि हमें पता है individual कभी भी अपना घाटा नहीं होते हो देखेगा वगर rationally सोचा जाए ठीक है values को excite होके rationally सोचोगे आपको पैसे मिलेंगे तो आप वापस नहीं लोटा होगे क्यों क्यों क्योंकि उससे फायदा हो रहा है आपको लेकिन आप वापस लोटा रहे हो आपका नुक्सान हो रहा है तो बदले में क्या मिला तो बदले में हमें उसके साथ में values associate करते है हम लोग ठीक है तो वही चीज यहाँ पर बताई गई है कि वेल ओस एग्णोरेंस की जो कहानी है न तो वो इंडिविजर अपनी आइडेंटीटी को नहीं भुला सकता है लेकिन अब आइडेंटीटी को जब नहीं भुला सकता तो हमेशा अपने इंट्रेस्ट के बारे में भी सोचेगा इसलिए सेल्फ सेक्रिफाइज और इन सारी चीजों की बात की जाना चाहिए ताकि क्या हो इस चीज को जब आप हीरोईजम से अच्छी वैल्यू से जोड़ के देखोगे ना तो आज में उसके कम से क्या सकते कहीं किसी मोल पे तो सेल्फ सेक्रिफाइज करने को त्यार हो जाएगा ठीक है तो यह कंफीजिंग लग सकता है पॉइंट यहां पर थोड़ा तो उसको सिंप्लिफाइड ऐसा कर सकते हम कि एडवांटेज बहुत जादा है वेलोफ इंग्नोरेंस में होने के लेकिन उसमें समस्य यह है कि इंडिविजल अपने आइडेंटिट क्या कहते है जॉन रॉस ठीक है कहानी समय में आगई ना कि इंडिविजल अपनी आइडेंटिटी को एरेज नहीं कर सकते हैं ठीक लेकिन फिर भी इसकी मतलब यह यह लिमिटेशन हो गई इस थेओरी की वेलोफ इंग्नोरेंस की लेकिन फिर वेलोफ इंग्नोरेंस कैसे काम करो वेलोफ इंग्नोरेंस की पोजिशन में आदमी अपने आपको रैशनल सेल्फ में लियाता है रैशनल सेल्फ में कैसे लियाता है इसको वापिस स्टार्टिंग से जोड़ना वापिस स्टार्टिंग से जोड़ना वापिस स्टार्टिंग से कैसे जोड़ना देखो सिंप तो सबसे बढ़ियां प्रोफित और लॉस अब करके अगर आप देख लोगे मैथमेटिकली भी देख लोगे ना तो सबसे बढ़ियां तरीका यही रहेगा कि आप सारे के पीसे बराबर काटो उसमें सबसे आदा फाइदा है ठीक है एक प्वासिबिलिटी होती कि आप साथ हि तरीका क्या होगा केक काटने का कि आप सारे से बराबर काट दो तो वेल ऑफ एग्नोरेंस में जब इनसान रहता है ना तो इट एक्सपेक्ट पीपल तो भी जस्ट दियर यूजवल रैशनल सेल्स ठीक है उन्हें पता है कि अगर हम क्या करेंगे किसी एक सेक्शन के हिसाब से सोचेंगे तो हम उस सेक्शन में नहीं गए तो घाटा ही होने वाला है तो आदमी यह निगता कि क्या मिल सकता आदमी इस पॉइंट ऑफ व्यू से दिखता कि क्या खो सकते हैं हम अगर हम जस्टिस के प्रिंसिपल सेट करते समय क्या करते हैं थोड़ी बेमानी करते किसी एक section को फायदा करते हैं और हम अगर दूसरे section में चले गए तो हमारी worst of position रहेगी ठीक है तो इसलिए हम क्या करता है कि हम किसी भी section में चले जाए हमें नुकसान ना हो worst of ठीक है तो worst of point of view से सोचते हैं और rational person will not only see things from the perspective of worst of they will also try to ensure that the policies they frame benefit the society as a whole ठीक है और यह इसका advantage भी है समझ ठीक है अच्छे से समझना क्या होता है कि जब एक rational individual जो देखता है कि मतलब हम अगर पहले अगर individual के हिसाब से देखे तो under will of ignorance जो theory of justice बताती है कि individuals कैसे decision लेंगे कि वो अपने आपके बारे में सुचेंगे rationally कि या मैं worst of position पर जा सकता हूं तो मुझे worst of position से बचने के लिए हैं ऐसे decision लेना होंगे, ऐसे rules बनाना होंगे जहां पे मतलब ऐसे rules बनाना होंगे, ऐसे अइसे लेना होंगे, कि जहां पर मैं सबसे बुरी position पर हूँ तो भी नुक्सान ना हो, तो उसका तो फायदा देखी रहा है वह, साथ यस साथ में knowingly and knowingly उसने क्या कर दिया कि पूरी benefit the society as a whole तो पूरे समाज को सबसे अच्छी चीजे मिलेगी क्यों क्योंकि वो अपने आपको सबसे नीचे अले section के इसा आप से देखके rules बनाएगा तो सबसे नीचे अले section के लिए rules अच्छे बनाएगा आगे ना समझ में यह कहानी है तो fairness would be the outcome of rational action not benevolence और generosity ठीक है तो यह important चीज है क्या होता है कि आप जो fair society की just society की बात कर रहे हो ना तो वो rational action से निकल के आएगी rational action से कैसे निकल के आएगी देखना समझ जा हां rational action से ऐसे निकल के आएगी कि अगर हम बात कर देते policy बनाने वाले जैसे हम पहले क्या चलता था राजा कि राजा के ऊपर छोड़ दिया कि राजा इतना benevolent है कि वो सभी के लिए सोचेगा लेकिन practically देखा जाए तो राजा सभी के लिए सोचेगा लेकिन पहले अपने लिए सोचेगा ठीक है तो उसमें जो fairness की आप बात कर रहे जाए समझ के देखना तब fairness जो आईगी न तो rational action का outcome होगा मतलब राजा यह सोचेगा कि मैं भी फकीर बन सकता हूं तो उस हिसाब से मैं justice कि सभी कल को मैं फकीर बनो तो मेरे लिए भी वही rules रहे आ गया तो उस तरह से यहां पर fairness किसी एक individual पर depend नहीं कर रही है इंडिविज thinking from the position of worst of यह हमेशा अपने rational self से सोचेंगे कोई क्या सकते है कोई सगा संबंदी कोई अपने tiltation से नहीं सोचेंगे वो यह सोचेंगे कि मेरे लिए क्या सबसे आदा सही होगा तो मेरे लिए जो सबसे सही होगा वो rational action से ही निकल क्या आएगा ठीक है तो rational thinking not morality could lead us to be fair and judge impartially regarding how to distribute the benefits and burdens of a society आगे ना समझ में तो rational thinking निकल के आएगी कि क्योंकि एक ही वीडियो में दिखा है ठीक है आप जैसे अगर और graduation level पर पढ़ रहे हैं तो आपको तो इसमें और भी multiple जौन रॉल्स जो जो theory देते हैं justice की तो वो बताते हैं कि एक just और एक fear theory होना चाहिए तो जौन रॉल्स की theory के according वो क्या बोलते है कि individual सी decision ले लेकिन individuals को decision लेने से पहले आपको एक बुर्खार पहनाना होगा एक उन्हें परदा पहनाना होगा उसे क्या कहा उन्होंने वेल ऑफ ignorance कहा और वेल ऑफ ignorance के according क्या होगा कि individual जब original position पर होगा तो वह वहाँ पे अपने group के बारे में अपने interest के बारे में नहीं सोचेगा वो यह सोचेगा एक ऐसी society एक ऐसा justice का principle निकाल के दो जिसमें सभी को फायदा हो क्योंकि उससे यह नहीं पता है कि वो किस position पर जाने वाला है उससे यह नहीं पता है वो किस position पर जाने वाला है तो इससाब से वो बहुत just और fair rules बनाएगा society के हर section के लिए ठीक है इससे क्या वो अपने आपको कहा रखके देख रहा है वो अपने आपको worst of position में देखके देख रहा है तो वो rationally सोचेगा अपने खुद के लिए लेकिन उससे फायदा पूरी society को भी होगा क्यों क्योंकि वो जब worst of position से सोचेगा वो सोचेगा कि सबसे नीचे आले section में में खुद भी जा सकता हूं तो rules सबके लिए जैसे बनाएगा तो इससे सबसे नीचे अले section को भी फायदा होगा केक वाले example ध्यार रखना केक काटते समय आगे से ध्यार रखना ठीक है यह पूरी कहानी थी किस चीज की John Rawls theory of justice कि I hope you enjoyed it सारी चीज़ आपको समझ में आई है किसी प्रकार का डाउट नहीं है आशा करता हो concept यहां तक clear है next video में जो अगला topic है आपका pursuing social justice उस topic को हम पढ़ेंगे clear है magnet brains पर class 4th से class 10 तक 12 तक स्वरी ठीक है class 4th से class 12 तक इसी तरह से सभी subjects, chapters, topics, subtopics सब कुछ systematic way में video lectures के format में available है जिनने आप बहुत आसानी से पल सकते हैं समझ सकते हैं घर बैठे अपना syllabus complete कर सकते हैं अपने juniors और seniors को ज़रूर बताए magnet brains के बारे में मिलता है नेक्स वीडियो में, till then stay connected, keep learning, thank you, thank you very much